वीडियो अल्मोर्स आइडिक हो चुका है अब हम बच्व हो इमेज को सिलेक करके डिलेट कर देंगे और चलते हैं अब जनरेटर्स आप्शन की तरफ लेफ्ट एंड साइड में फिर वहां से हम सिलेक करेंगे सॉलिड कलर सॉलिड कलर सिलेक करने के बाद हम उसे भी 20 फ्रेम्ज में सेट करके नीची बैक्राउंड लेयर पे ड्रैग कर देंगे ड्रैग करने के बाद टाइटल आप्शन क्लिक करने के बाद टेक्स्ट को भी ड्रैग करके ले लेंगे और उसे भी 20 फ्रेम्ज में सेट कर देंगे अब टेक्स्ट वाले बॉक्स को क्लिक करके हम उसमें टेक्स्ट टाइप करेंगे और साथ ही साथ आपके सोशल मीडिया हैंडल भी आप टाइप कर सकते हो जैसे कि मैं यहाँ टाइप करूँगा टेक्स्ट टाइप कर जाने के बाद अब हम यहाँ पर फॉन्ट साइज और कलर और टेक्स्ट के अलाइंगमेंट को सेट कर लेंगे यहाँ पर मैं अपनी पसंद का फॉन्ट चूज कर रहा हूँ आप कोई भी फॉन्ट चूज कर सकते हो और यहाँ मैं अपने टेक्स अलाइंगमेंट को सेंटर कर रहा हूँ यहाँ पर मैं पसंद का text color choose कर रहा हूँ, आप कोई भी color choose कर सकते हैं एक बार वीडियो को play करके देख लेते हैं, play हो जाने हैं, आप चाहे तो इसमें transition भी add कर सकते हैं, वीडियो transition जाके cross dissolve लेके हम इसे text और solid color दोनों पर apply करते हैं, तो इसी तरह हमारा full video edit हो जाता है और play करते से में कुछ ऐसा दिख रहा है, अब हम चलते हैं export settings की तरफ जो कि है हमारा final step हो, so come to the final and last step हमारे video को export कैसे करना है, तो यह rocket symbol है नीचे उस पे हम click करेंगे और कुछ ऐसा interface दिखेगा, custom option already selected होगा, आपको file name change करना है और साथ ही साथ जहां पर आप video save करना चाहते हैं, वहां पर अपने folder location को enter कर दीजिए, याद रखे कि आपको जो folder में video select कर, video save करना है उसी folder को select किजिए, इतना होने के बाद अब हम video के format को set करेंगे MP4 में, और साथ ही साथ resolution को भी check कर ले कि वो 1080 into 1080 form में हो, यानि square form में और बाकी सब चीज़ों को as it is रहने में, इतना होने के बाद add to render queue पर click किजिए, ताकि वो right hand side render queue option में आ जाए, याद रखे रेंडर करते समय आपका internet connection on होना चीए, इस application के लिए video render करते समय इंटरनेट connection जरूरी है, यहाँ पर हमारा video पूरा render हो चुका है, अब बढ़ते हैं हमारे video preview की तरफ, जहाँ हम अपने final result को देखेंगे, as a finished video editing, तो हम software को close कर लेंगे, और अपने folder पर जाके जहाँ पर हमने अपने video finally save की हैं, वहाँ से अपने video को play कर लेंगे, वीडियो हमारे video, साथ ही साथ मैंने एक और example बना के रखा है, वह भी हम play करके देख लेते हैं, इस example में मैंने text और sound भी add किया है, sound इसलिए नहीं सुनाई देगा आपको ताकि copyright issues ना लगए, वीडियो अरची लगे हैं तो like, share और comment करिए अपने opinions और feedback को, तब तक के लिए thanks for watching.